बिहार के डिप्टी सीम सुशील मोदी की बहन रेखा मोदी को ज्वेलरी बेचने वाली जलांस ज्वेलरी फर्म ने अपनी सफाय दी है फर्म ने कहा कि उनसे रेखा मोदी ने ही ज्वेलरी खरीदी थी बहें इसका भुकतान स्रिजन महिला सहयोग समिती और रिक्की ताशबुटी की तरफ से आर्टी जीएस और चेक के सर्य ये किया गया था ज्वेलरी कमपनी ने जाच एजनसी को सहयोग का भरोसा दिया है जमशेदपुर के MGM अस्पताल में मरीजों का इलाज जमीन या फिर कुर्सियों पर किया जा रहा है खुश मरीजों का तो जमीन पर ही लिटा कर इलाज शिरू किया गया बारिश के मौसम की वज़े से मरीजों की संख्या भी बढ़ गई है इन सब के बार डॉक्टर्स मानते हैं कि अस्पताल में संसाधनों की कमी है लॉस एंजलिस में हुए वर्ल्ड पुलिस गेम्स में जारगन का मान बढ़ाने वाली महिला खिलाडी सुजाता भगत और बेला घोश को बीजेपी महिला मोर्चा ने सम्मानित किया राची में राज्जी महिला मोर्चा के ध्यक्ष आरती सिंग ने कहा कि बेला घोश और सुजाता ने महिला सशक्ती करण की मिसाल पेश की है बिहार के सासाराम में बनमाशों ने दिन दहाड़ेक यूवक को गोली मार दी जखमी यूवक को उस्पताल में भरती कराय गया है बताय जा रहे कि हमला आप सिरंजिश की वज़े से हुआ ज़ार्खन के लाते हार के पास बर्याडी में महिलाओं ने विधायक हरी कृष्ण सिंग के सामने हंगामा किया महिलाओं ने बिजलिव और पानी की किलत को लेकर नाराजगी जताई स्थाने विधायक उजवला योजना के तहट गय सिलेंडर बाटने पहुंचे थे लेकिन महा मौजूद महिलाओं का धीरत जवाब दे गया जहारखन की खूटी में पुलिस ने एक मावादी समेट तीन अपराधियों को गिरफतार किया है पकड़े गए मावादी पर दस लाग का इनाम था इस बदमाच पर दो हजार बारा में तीन लोगों की हत्या और लूट के अलाबा अफरन के कई माम लेद दर्ज है बिहार के सारण जिले में गावालों ने एक युवक युपती को छिप कर मिलते देख लिया इसके बाद पंचायत ने दोनों की शादी करवा दी युवक ने भी माना कि वो अपनी भावी की बहन से प्रेम करता है और उससे शादी करना चाहता है दोनों के बीच प्रेम प्रसां करीब 6 महीने से चल रहा था तमिल्नाडू में मेडिकल पाठिक्रम में प्रवेश पानिक एक चुक छात्रा के खुदकुशी के बाद कोय मतूर में इसलामिक संगठन ने प्रदशन किया प्रदशन कार्यों ने इन मामलो को लेकर तमिल्नाडू सरकार पर विफल होने का आरोप लेकाया तमिल्नाडू में मेडिकल पाठिक्रम में प्रवेश पानिक एक चुक छात्रा के खुदकुशी के बाद कॉय मतूर में इसलामिक संगठन ने प्रदशन किया प्रदेशिन कारे ने इन मामलों को लेकर तमिलनाडू सरकार पर विफल होने का आरोप लगाया गुवाटी में संक्रमन्ट से पेड़िच 6 महिने के बच्चे को उस्पताल से एरपोर्ट तक ले जाने के लिए ट्राफिक पुलिस और जन्ता ने करीब 45 किलोमीटर लंबा ग्रीन कॉरिडोर बनाया दरसल बच्चे को एरपोर्ट से दिल्ली इलाज के लिए जाना था और ग्रीन कॉरिडोर के जरिये 45 किलोमीटर की दूरी 26 मिनट में तै की गई